Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। गोल्डन अपॉर्चुनिटी टेंथ पास से लेके पोस्ट ग्रेजुएट कैंडिडेट्स के लिए परमानेंट गवर्नमेंट jobs है। रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी हुई है। फोर्टी थाउजेंड से लेके one lakh ten thousand rupees तक मंथली सैलरी आप पा सकते हैं। किसी भी स्टेट से एप्लीकेशन डाली जा सकती है। आप इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल हैं तो ज़रूर एप्लीकेशन डालें, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब अपॉर्चुनिटी बहुत कम आती है जहां पर परमानेंट पोस्ट ऑफर हो रहे हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है और साथ ही साथ परमानेंट पोस्ट है, पे स्केल ऑफर हो रही है सभी पोस्ट के लिए। और सबसे अच्छी बात है, दसवीं क्लास पास कैंडिडेट से लेके पोस्ट ग्रेजुएट, पीएचडी, इंजीनियर सभी के लिए यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो फटाफट आगे बढ़ते हैं, सीधे पीडीएफ एडवर्टीजमेंट डाउनलोड करते हैं और रीड करते हैं मेन मेन पॉइंट्स। तो यहाँ पर आपको जो पोस्ट नजर आ रहे हैं, सबसे पहले नीचे से आप देखिए कैंटीन अटेंडेंट है, work assistant, security guard, driver, upper division clerk, stenographer, technician B, technical officer, scientific officer D, technical officer, scientific officer और इसके अलावा नीचे stipendiary trainee one, category one and stipendiary trainee category two, two thirty nine post है stipendiary trainee category one two को मिलाकर और ऊपर सभी पोस्ट मिलाकर नाइन्टी एट पोस्ट है। तो यहाँ पर मैं बता दूं जो सबसे ऊपर की पोस्ट है ये सभी group A and group C की। Group A and group C direct recruitment होगी जो एग्जामिनेशन के थ्रू होगी। इसमें सिलेक्शन होने पर आपको पे स्केल ऑफर की जाती है और अच्छी परमानेंट जॉब ऑफर की जाती है। अब इसके बाद जो स्टाइपेंडरी ट्रेनी वन एंड टू है, इसमें पहले ट्रेनिंग पीरियड में रखी जाएगी। जैसे ही ट्रेनिंग पीरियड आपकी सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाती है तो इसके बाद आपको पे स्केल ऑफर की जाएगी। तो ट्रेनिंग पीरियड के दौरान आपको एक फिक्स सैलरी दी जाएगी जो यहाँ पर एडवर्टीजमेंट में लिखी हुई है, और ट्रेनिंग पीरियड खत्म होने के बाद बहुत अच्छी पे स्केल ऑफर की जा रही है। तो यहाँ पर शॉर्ट में मैं आपको पहले बता दूं ये कहाँ से आई है नोटिफिकेशन और बाकी की details. Government of India, department of atomic energy, Indira Gandhi centre for atomic research, Kalpakkam, ये तमिलनाडु स्टेट में है। तो तमिलनाडु स्टेट में की तरफ से ये atomic Indira Gandhi centre for atomic research की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी की गई है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की है प्योरली। अब इसमें जो एडवर्टीजमेंट नंबर है वो है two oblique two zero two one. यहाँ पर बात करिए, इसमें जो डेट है वो पहले डेट क्लोजिंग डेट फोर्टीन मई two thousand twenty one थी। तो क्लोजिंग डेट के बारे में पहले समझ लेते हैं कि अभी क्या चेंजेस हैं। ये देखें, यहाँ पर advertisement number two oblique two zero two one आपको दिखाई दे रही होगी। यहाँ पर आप चेक करें, the last date for receipt of online application has been further extended up to thirty one July two thousand twenty one. तो अभी डेट एक्सटेंड हो गई है, इकतीस जुलाई तक आप एप्लीकेशन डाल सकते हैं। पीडीएफ की डेट जो है वो ओल्ड डेट है और अभी एक्सटेंड हो गई है, तो अभी भी आप एप्लीकेशन डाल सकेंगे। अब डिटेल्स हम कवर कर लेते हैं।
यहाँ पर जो canteen attendant, work assistant, security guard, driver, stenographer, इन सभी पोस्ट के लिए टेंथ पास होना काफ़ी होगा। टेंथ पास है और कुछ फिफ्टी परसेंट या इस तरीके के मार्क्स है तो आप चेक कर लें तो आप एप्लीकेशन डाल सकेंगे। टेंथ पास मिनिमम है, इसके ऊपर अगर आप ट्वेल्थ है, ग्रेजुएट है और फिर भी एप्लीकेशन डालना चाहते हैं जैसे स्टेनोग्राफर में या फिर वर्क असिस्टेंट के लिए, तो आप, आप एप्लीकेशन बिल्कुल डाल सकते हैं। But minimum tenth pass candidate stenographer के लिए, ड्राइवर के लिए, security guard, work assistant and canteen के अटेंडेंट के लिए एप्लीकेशन डाल सकेंगे। और अपर डिवीजन क्लर्क में ग्रेजुएट होना होगा, any graduate can apply here for upper division clerk, eight post है टोटल। बाकी के जो सभी पोस्ट है इसमें किसी में मास्टर्स डिग्री चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन चाहिए, किसी में पीएचडी चाहिए। टेक्निकल वाले में इंजीनियर्स के लिए है, science graduates, science post graduates and science में पीएचडी वाले कैंडिडेट्स के लिए ये सारे ऊपर के पोस्ट हैं। बट ये अपर डिवीजन क्लर्क वाली पोस्ट जो है इसमें सभी एनी ग्रेजुएट, कोई भी ग्रेजुएट एप्लीकेशन डाल सकता है। Stipendiary training category one and two में भी इंजीनियरिंग, डिप्लोमा इंजीनियरिंग और इस तरीके से साइंस वाले कैंडिडेट एप्लीकेशन डाल सकेंगे। पे स्केल सभी के लिए ऑफर हो रही है। यहाँ पर देखिए, अगर आप एज की बात करते हैं तो एज आपको चेक करनी होगी क्योंकि अलग-अलग काफ़ी सारे पोस्ट हैं, तो यहाँ पर एज लिमिट आपको चेक कर लेनी होगी सभी पोस्ट के लिए अलग-अलग। देखें जहाँ पे जैसे हर पोस्ट के इसमें लिखी हुई है age limit minimum eighteen years and maximum forty years, तो आप कौन से पोस्ट के लिए एप्लीकेशन डालना चाहते हैं उसमें आप जाकर डिटेल देखें कि कितनी पोस्ट की एज की लिमिट दी हुई है। एज लिमिट के ठीक नीचे आपको दिखाई देगी ये पे स्केल है, पे स्केल है, इसके ऊपर डीए ऐड होगी, इसके ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत सारी अलाउंसेज मिलती हैं वो सब ऐड होंगी। तो मैक्सिमम सैलरी जो मुझे नज़र आ रही है वो वन लाख टेन थाउजेंड की बनेगी साइंटिफिक पोस्ट, साइंटिस्ट पोस्ट के लिए। तो जो पोस्ट ग्रेजुएट हैं साइंस में और पीएचडी हैं, एम ई एम टेक है, उन सब के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी। और बाकी जो पोस्ट हैं अगर बात करते एनी ग्रेजुएट तो उसकी एक बार चेक कर लेते हैं हम सैलरी और एज। तो upper division clerk seven seven number पर है। इसके लिए अगर अपर डिवीजन क्लर्क के लिए एनी ग्रेजुएट एप्लीकेशन डाल सकेंगे जिनके पास डिजायरेबल में है, तो ये टाइपिंग स्पीड आप बाद में भी प्रैक्टिस कर सकते हैं एप्लीकेशन के बाद भी। एज लिमिट है minimum eighteen years and maximum twenty seven years. On the last date of receipt of online application, तो last date of online application अभी जुलाई हो गई है, तो जुलाई थर्टी वन जुलाई को आप बेस लेके एज कैलकुलेट कर सकते हैं। इमोल्यूमेंट्स में twenty five thousand five hundred upper division clerk के लिए है, plus DA plus central government की बहुत सारी अलाउंसेस मिलती हैं, तो टोटल सैलरी मिनिमम फोर्टी थाउजेंड ज़रूर बनने वाली है। हर एक, हर पोस्ट के लिए इसके नीचे लिखी है method of selection, level one होगी ऑब्जेक्टिव रिटन टाइप एंड uh, उसके बाद लेवल टू में डिस्क्रिप्टिव रिटन टेस्ट होगी। ये सारी डिटेल यहाँ पर दी हुई है। एक बार हम fees, fees etcetera application fee check कर लेते हैं।
ये 15 पेजेस की एडवर्टीजमेंट पीडीएफ है, इसमें पेज नंबर 12 पर आप चलेंगे तो आपको एप्लीकेशन फ़ी नज़र आ जाएगी। तो सभी के लिए फ़ीस यहाँ पर लिखी जो ग्रुप ए है उसके लिए फ़ी थ्री हंड्रेड रुपीज़ है और बाकी जितने भी ग्रुप सी के पोस्ट हैं उनके लिए हंड्रेड रुपीज़ फ़ी है और स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी वन के लिए टू हंड्रेड और स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी टू के लिए हंड्रेड रुपीज़ फ़ी है। लेकिन यहाँ पे खास बात यह है कि S C S T P W D ex serviceman and women candidate are exempted from payment of application fee. तो ध्यान रखें, women candidate, ex serviceman, P W D, S C S T category application fee नहीं है, there is no application fee. तो यहाँ पॉइंट वन पर आप पढ़ लें कि कौन कौन सी कैटेगरी को एप्लीकेशन फ़ी नहीं देनी है। बाकी सभी के लिए एप्लीकेशन फ़ी काफ़ी नॉमिनल है। अब यहाँ कहाँ पे आपको चेक करना है, देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट आपको इस तरीके से नजर आएगी, government of India, department of atomic energy, Indira Gandhi centre for atomic research की ऑफिशियल वेबसाइट पर। आप यहाँ पर यहाँ पे न्यूज़ एंड इवेंट में भी आपकी स्क्रॉल हो रही है, इसको भी आप चेक कर सकते हैं। अदरवाइज आप रिक्रूटमेंट सेक्शन में भी जा सकते हैं। यहाँ पर रिक्रूटमेंट सेक्शन है, इसको क्लिक कर लेते हैं। रिक्रूटमेंट सेक्शन को क्लिक करते ही एडवर्टीजमेंट नंबर टू आपको चेक करनी है, advertisement two oblique two two zero two one. Last date बढ़ा दी गई है, पीडीएफ में जो डेट है उसको इग्नोर करना है, लास्ट डेट यहाँ से आपको देखनी है। और अगर आप फाइनली पूरी पीडीएफ को खुद अच्छी तरीके से रीड आउट करें, क्योंकि काफ़ी सारे टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं जो यहाँ पर कवर नहीं हो पाते हैं, तो आपको खुद पढ़ना है एप्लीकेशन डालने के पहले। और इसके बाद अगर आप एप्लीकेशन डालना चाहें तो click here for apply online application, यहाँ से आपको क्लिक करनी है। तो क्लिक करके हम देखते हैं कि किस तरीके से ओपन होती है। ये इस तरीके से पेज ओपन हुई है, यहाँ पर भी ओपनिंग डेट और क्लोजिंग डेट लिखी हुई है कॉर्नर में, यहाँ पे सारी चीज़ें दी हुई हैं। अब यहाँ पर ही आपको लॉगिन आपकी करनी होगी, वन टाइम रजिस्ट्रेशन, और उसके बाद और लॉगिन करके आप एप्लीकेशन डाल सकेंगे। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। Best wishes, thank you very much.